हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ मैथ के मॉडल सेट नंबर थ्री। इससे पहले वाले वीडियो में सेट नंबर वन और सेट नंबर टू का कंप्लीट करवाएं और साथ में साइंस का तीनों सेट कंप्लीट करवाए थे, ठीक है। अगर नहीं देखें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, तो जाकर वहाँ पर देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट भी एक बना दिए हैं तो वहाँ से भी जाकर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सेट नंबर थ्री को बिना लेट किए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। कहा गया कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। देखिए सेट नंबर वन, टू और थ्री। क्वेश्चन नंबर एक में परिमेय संख्या से रिलेटेड एकदम फिक्स है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहेगा छांटने के लिए, ठीक है। तो पूछा है कि कौन परिमेय संख्या है जो पी बाई क्यू के रूप में रहता है, तो रूट ये है तो ये तो अपरिमेय संख्या हो जाएगा। पाई भी एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। इसमें देखिए जीरो पॉइंट जीरो वन, फिर डबल जीरो वन, फिर ट्रिपल जीरो वन, मतलब ये इसके बाद फिर चार गो जीरो वन, ठीक ना, इस तरह से आते रहेगा। तो ये भी क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या हो जाएगा। लेकिन रूट दो सौ पच्चीस है, इसका कितना निकलता है पंद्रह, क्योंकि इसका वर्गमूल कितना निकल जाता है पंद्रह, और पंद्रह एक परिमेय संख्या है। इसका मतलब क्या हो गया कि रूट दो सौ पच्चीस जो है आपका एक परिमेय संख्या है। ऑप्शन नंबर चार आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शून्य यानी जीरो कैसी संख्या है, तो शून्य एक परिमेय संख्या है, ठीक है। आप क्लास नाइन्थ के चैप्टर नंबर वन जब पढ़ेंगे तो उसका हम लोग बेसिक हम आपको बताए थे, ठीक है। तो वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं बेसिक चीज़ को, एकदम पूरा परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, प्रकृत संख्या, वास्तविक संख्या, सभी संख्या के बारे में हम आपको वहाँ पर बताए हैं। तो जाकर वहाँ पर प्लीज़ आप देख लीजिएगा, तो वहाँ से एक नंबर आपका एग्जाम में क्वेश्चन पक्का पक्की है कि आ जाएगा। तो जीरो क्या है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि देखिए तीसरा क्वेश्चन है कि आठ रूट पंद्रह भागा दो रूट पाँच बराबर होगा, किसके बराबर होगा, आठ रूट पंद्रह भागा दो रूट पाँच, इसको भागा देंगे तो दो चौक कितना हो जाएगा आठ। अब यहाँ कितना बचा, चार रूट पंद्रह बटे रूट पाँच, ठीक है। अब यहाँ क्या करेंगे, ये रूट पाँच का हम लोग हर का परिमेयकरण कर देंगे, तो रूट पाँच से गुना करेंगे और रूट पाँच से भाग करेंगे, ठीक ना। जो हर का परिमेयकरण करते हैं ना, सम संख्या से गुना और सम संख्या से भाग। चलिए अब इसको गुना करते हैं। तो देखिए यहाँ चार का चार और रूट पंद्रह और रूट पाँच को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, रूट पचहत्तर हो जाएगा, रूट पचहत्तर। और यहाँ रूट पाँच रूट पाँच गुना करेंगे तो हो जाएगा आपका पाँच, ठीक है। तो चार और रूट पचहत्तर को हम लोग तोड़ देते हैं। रूट पचहत्तर को कैसे टूटेगा, देखिए तीन पच्चे पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह और पंद्रह पच्चे पचहत्तर, यानी तीन गुनी पाँच गुनी पाँच। तो यहाँ से दो को पाँच मिलेगा तो एक को पाँच बाहर आएगा, तो अंदर में क्या बचेगा, रूट तीन बचेगा। तो यहाँ लिख देंगे रूट तीन, ठीक है। यहाँ पर गुना है बट्टे पाँच का पाँच, ये पाँच और पाँच तो कैंसिल कट जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा चार रूट तीन, यानी आपका कितना बचा चार रूट तीन। कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर आपका चार नंबर में है, तो चार नंबर आपका सही आंसर हो जाएगा।
ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि बत्तीस के पावर दो बटे पाँच किसके बराबर है। देखिए बत्तीस के पावर दो बटे पाँच, तो यहाँ इसको आराम से लिखिए, बत्तीस के पावर दो बटे पाँच। अब इसको बत्तीस को हम लोग तोड़ के लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, बत्तीस को लिख सकते हैं दो के पावर में, दो के पावर में पाँच लिख सकते हैं। दो के पावर पाँच का मतलब क्या होता है, बत्तीस, क्योंकि दो को पाँच बार आप जब लिखेंगे तो बत्तीस आएगा। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूना बत्तीस। और इसके पावर में है दो बटे पाँच, तो इसके पावर में लिख देंगे दो बटे पाँच, ठीक है। अब ये फॉर्मूला किसके रूप में है, ए के पावर एम गुना, सॉरी ए के पावर एम इंटू हॉल के पावर में एन। तो यहाँ क्या हो जाता है, ये पावर पावर गुना हो जाता है, यानी एम गुना एन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ भी गुना हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, गुना। तो गुना हो जाएगा तो पाँच और पाँच तो कट जाएगा, तो क्या बचेगा, दो के पावर में केवल दो बचेगा। और दो के पावर दो का आंसर क्या होता है, चार, यानी दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, जो कि ऑप्शन नंबर दो आपका राइट है, ठीक है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन एक बहुपद नहीं है। पांचवा नंबर में क्वेश्चन बहुपद से रिलेटेड सवाल आप लिख दोनों सेट में आया था और ये तीसरा सेट में भी आया है। बहुपद नहीं है आपको छांटने के लिए बताए थे। अगर पावर में पूर्ण संख्या रहेगा तो बहुपद हो जाएगा और पूर्ण संख्या नहीं है तो बहुपद नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए x के पावर दो है तो ये पूर्ण संख्या है तो ये बहुपद तो है। क्वेश्चन में पूछा है कि कौन नहीं है, x के पावर में एक है, यहाँ y के पावर में एक है, यानी पूर्ण संख्या है, ये भी बहुपद होगा, ठीक है। ये वाला बहुपद नहीं होगा, ऐसा क्यों, क्योंकि ये y जो है बट्टा में दिया गया है, यानी पाँच बट्टा y, ठीक है, इस प्रकार से लिखा गया है पाँच बटे y, तो ये भी बहुपद नहीं होगा, यानी आपका जो सही आंसर हो जाएगा कौन बहुपद नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन तीन बहुपद नहीं होगा। चार नंबर तो हो जाएगा क्योंकि इसके पावर में पूर्ण संख्या है, ठीक है। तो आपको छांटने के लिए कहा गया था कौन नहीं है, तो तीन नंबर वाला नहीं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहुपद x माइनस टू का शून्यक ज्ञात कीजिए। x माइनस टू का शून्यक, तो x माइनस टू का शून्यक माने बराबर जीरो ज्ञात करेंगे। अब ये माइनस का टू बराबर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा, प्लस का टू, यानी x का मान क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में है। अगला क्वेश्चन है कि बहुपद पाँच एक्स के पावर तीन प्लस चार एक्स के पावर चार प्लस सात एक्स प्लस बारह का घात ज्ञात कीजिए। देखिए घात ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें घात पूछा है मतलब क्या होता है, किसी भी बहुपद में जिसका चर का मान सबसे अधिक होता है उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, घात बोलते हैं। इसमें चर का मान सबसे अधिक क्या है, चार है, तो इसका घात क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका दो में है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। यदि बहुपद p x equal to x cube plus x square plus x plus one को एक्स प्लस वन से विभाजित किया जाता है, ठीक है, तो शेषफल का मान ज्ञात कीजिए। इसमें लॉन्ग टर्म से आपको भागा करने के लिए सिखाया जाता है, ठीक है, जो कि आपका क्लास नाइन्थ के दो पॉइंट तीन में आप लोग को मिल जाएगा वहाँ पर, ठीक है।
तो चलिए आपको हम भाग दे के दिखाते हैं। आपको शेषफल पूछा है ना, तो इसको दो तरह से बना सकते हैं। पहला तरीके से क्या बना सकते हैं कि जो x प्लस वन जो आपको दिया है, x प्लस वन बराबर मान लेंगे हम लोग जीरो, और यहाँ से ये प्लस वन बराबर को उधर जाकर हो जाएगा माइनस वन, यानी x का मान क्या निकला माइनस वन। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ रखेंगे माइनस वन और इसको सॉल्व करके देखते हैं। चलिए यहाँ रखेंगे माइनस वन का क्यूब हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ एक्स स्क्वायर है तो यहाँ रखेंगे माइनस वन का स्क्वायर कर देंगे, प्लस फिर एक्स है तो यहाँ रख देंगे हम लोग माइनस का वन और प्लस वन का प्लस वन। देखिए माइनस का क्यूब माइनस होगा और एक का क्यूब एक होगा, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा एक प्लस का प्लस रहेगा, देखिए माइनस का स्क्वायर तो प्लस हो जाएगा और एक का स्क्वायर एक, प्लस और माइनस तो ये गुना हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस और वन का वन प्लस वन का प्लस वन, ठीक है। अब माइनस वन प्लस वन कट जाएगा और प्लस वन माइनस वन कट जाएगा, तो बचा क्या, जीरो बचा, यानी शेषफल का मान हो जाएगा जीरो। ये हो गया पहला मेथड हो गया, ठीक है। दूसरा मेथड कैसे बना जाता है, दूसरा मेथड x प्लस वन से इस तरह से भाग दिया जाता है, x cube plus x square plus x plus one, ठीक है। इस तरह से भाग दिया जाता है। ये भाग देने के बाद नीचे वाला शेषफल प्राप्त किया जाता है। ये वाला भागा भी आप लोग को हम सिखा चुके हैं पहले से, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा, वाला शॉर्टकट तरीका है शेषफल पूछेगा, जो फर्स्ट मेथड हम बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि एक्स अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक निम्न में से किस रूप का हो सकता है। देखिए एक्स अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का यहाँ पर निर्देशांक पूछा है, निर्देशांक क्या पूछा है, एक्स अक्ष पर। देखिए निर्देशांक किसके फॉर्म में होता है, एक्स और वाई अक्ष के, एक्स और वाई के फॉर्म में होता है, ठीक है। एक्स अक्ष पर पूछा है, इसका मतलब एक्स अक्ष पर पूछेगा तो वाई का मान जीरो होता है, यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स अक्ष पर पूछा है तो वाई का मान जीरो, तो निर्देशांक क्या बन गया, एक्स कोमा जीरो बन गया, एक्स कोमा क्या बन गया, जीरो, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है। मूल बिंदु किसे बोलते हैं, ऊर्ध्वाधर रेखा यानी वाई अक्ष और क्षैतिज रेखा यानी एक्स अक्ष, जिस बिंदु पर मिलता है उसे बोलते हैं मूल बिंदु, और इसका निर्देशांक जीरो जीरो होता है, ठीक है। क्या होता है, जीरो जीरो। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तीन नंबर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिंदु जीरो कॉमा माइनस सात कार्तीय तल में कहाँ स्थित है, जीरो कॉमा माइनस सात आप कहाँ स्थित होगा। देखिए ये हो गया आपका एक्स अक्ष और ये हो गया आपका वाई अक्ष, यहाँ तो जीरो है और माइनस सात यानी एक्स अक्ष में जीरो हो गया तो एक्स अक्ष तो जीरो यहीं पर हो जाएगा, माइनस सात है, माइनस सात तो वाई अक्ष में जाना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो माइनस सात यहाँ आ जाएगा। तो किस अक्ष में स्थित है, वाई अक्ष में स्थित है। देखो ना ये वाला कौन अक्ष है, वाई अक्ष है, तो ये वाई अक्ष में स्थित है। चतुर्थांश तो होगा नहीं, ठीक है, तो वाई अक्ष में स्थित हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, यदि x का मान एक दिया है यानी x equal to zero, y equal to two, तो रेखिक समीकरण में three x plus two y बराबर के का एक हल होगा। सॉल्व करते हैं, x का मान वन दिया है तो यहाँ पर x का मान वन रखना पड़ेगा, तो तीन गुना वन हो जाएगा, ठीक है, प्लस y का मान दो दिया है तो यहाँ पर दो गुना दो हो जाएगा बराबर k का k, तीन गुना एक तीन हो जाएगा और दो गुना दो चार हो जाएगा बराबर k का k, चार तीन हो जाएगा सात बराबर k, यानी k का मान निकल जाएगा सात, जो कि ऑप्शन नंबर आपका एक नंबर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि x अक्ष का समीकरण ज्ञात कीजिए, यानी समीकरण क्या होगा। देखिए यही क्वेश्चन था सेम टू सेम, इसमें पूछा गया था कि x अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का यहाँ पर निर्देशांक, x अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक, यहाँ पर पूछा है कि x अक्ष का समीकरण ज्ञात कीजिए। X अक्ष का समीकरण, देखिए समीकरण क्या होगा, x अक्ष का समीकरण पूछेगा तो y का मान हमेशा जीरो होता है, y का मान क्या होता है हमेशा जीरो, तो यही तो समीकरण बन गया y बराबर जीरो। X अक्ष का समीकरण में क्या होता है y बराबर जीरो, y बराबर जीरो, यहाँ पर यही वाला ऑप्शन हो जाता, यहाँ x डबल डबल रिपीट हो गया, ठीक ना, यहाँ भी x बराबर जीरो दिया है, यहाँ भी x बराबर जीरो दे दिया, यहाँ पर y होता, ठीक ना, तो y बराबर जीरो, ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर हो जाता। नेक्स्ट है कि रेखिक समीकरण टू एक्स प्लस वाई बराबर पाँच का हल कौन वाला है। आप देखिए इसमें x और y का मान पुटिंग करके देखना पड़ेगा, जो दोनों तरफ इक्वल आएगा माने बराबर आएगा तो समीकरण का हल होगा, और दोनों तरफ बराबर नहीं आएगा तो समीकरण का हल नहीं होगा। तो पहला वाला हम लोग मान पुटिंग करके देखते हैं, x के मान दो रखना पड़ेगा तो यहाँ दो दूनी कितना हो जाएगा चार, क्योंकि x का मान दो रखे हैं और पहले से दो था, प्लस y का मान दो, तो चार और दो कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, और इधर पाँच का पाँच, ये दोनों बराबर नहीं आ रहा है तो ये तो समीकरण का हल नहीं होगा। दूसरा वाला देखते हैं, x का मान एक, तो यहाँ x का मान एक रखेंगे तो दो का दो हो जाएगा, प्लस y का मान दो, y का मान दो, तो यहाँ कितना हो जाएगा दो, ठीक है, बराबर पाँच का पाँच, तो दो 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 और दो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, दो और दो कितना हो जाएगा चार, चार बराबर पाँच, ये तो बराबर नहीं आ रहा है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है कि x बराबर दो दिया है, y बराबर एक, चलिए इसकी पुटिंग करते हैं, x का मान दो रखेंगे तो दो दूनी हो जाएगा चार, y का मान एक तो प्लस वन बराबर पाँच, चार और एक पाँच हो जाएगा बराबर पाँच, ये समीकरण का हल हो जाएगा क्योंकि दोनों तरफ इक्वल है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यूक्लिड का कथन की सभी समकोण एक दूसरे के बराबर होते हैं, निम्न रूप से दिया गया है। यह एक उपपत्ति था कि एक अभिगृहित था कि या एक अभिधारणा था कि या एक परिभाषा था। तो देखिए उत्पत्ति और एक परिभाषा तो था नहीं, एक समकोण एक दूसरे के बराबर होते हैं, ठीक है, सभी समकोण एक दूसरे के क्या होते हैं बराबर होते हैं, तो इसका क्या कहता है यह एक अभिधारणा कहता है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक दिए हुए बिंदु से होकर कितनी रेखाएं खींची जा सकती है। देखिए एक कोई बिंदु दिया गया तो इसे आप अनंत रेखाएं खींच सकते हैं, देखिए आप जितना चाहे उतना रेखाएं खींच सकते हैं, इसे एक बिंदु से अनंत रेखाएं खींच सकते हैं, अनंत रेखाएं खींच सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 70 डिग्री का पूरक कोण का मान क्या होगा। 70 डिग्री का पूरक, तो पहला है 70 डिग्री, तो दूसरा तो निकलेगा, तो दूसरा एक्स मान लेते हैं, और दोनों कोणों को जोड़ेंगे तो 90 आता है। पूरक कोण का मतलब क्या, 90 डिग्री, तो यहाँ से एक्स का मान निकाल लेंगे पूरक कोण, तो यहाँ 70 प्लस में इधर आके माइनस में, तो कितना बचेगा, 20 बचेगा। तो 70 डिग्री का पूरक कोण क्या निकल जाएगा, 20, 70 20 90। नेक्स्ट है, यदि एक त्रिभुज का एक कोण शेष दोनों कोण के योग के बराबर है तो वह त्रिभुज क्या होगा। एक कोण जो है शेष दोनों कोण के योग के बराबर है, तो ऐसा कब होता है, एक समकोण त्रिभुज में होता है, क्योंकि ये 90 डिग्री होता है, बाद बाकी ये दोनों कोण को जोड़ते हैं तो ये न्यून कोणों का योगफल भी आता है 90, तो हो जाता है 90 90 180, यानी एक समकोण त्रिभुज में होता है, जो कि ऑप्शन नंबर आपका 2 हो जाएगा। इसमें x का मान निकालने के लिए कहा गया है आकृति में, तो आपको एक पता होगा परिमेय 6.8 क्या कहता है कि सिद्ध करें किसी त्रिभुज में एक भुजा को बढ़ा दिया जाए तो इस प्रकार बना बहिष्कोण दोनों अंतर्भिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। मतलब ये जो दोनों कोण को जोड़ देंगे, ठीक है, तो ये बाहर वाला कोण के योग के बराबर होता है, बाहर वाला के कोण के बराबर होता है। तो 40 और 50 यहाँ पर जोड़ देंगे तो आएगा आपका 90, यानी ये वाला कोण कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, ठीक है। या फिर इसको ऐसे निकाल सकते हैं, 40 प्लस 50 इक्वल टू बाहर वाला कोण क्या है, एक्स, तो 40 प्लस कितना हो जाएगा 50, 90 बराबर एक्स, यानी एक्स का मान निकल गया 90, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में कौन से त्रिभुज की सर्वांगसमता की कसौटी नहीं है। ये सेट नंबर 2 में क्वेश्चन आया था, आपको बताए थे सर्वांगसम की कसौटी में एस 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 सर्वांगसम होता है, ठीक है, एस ए एस सर्वांगसम होता है, ठीक है, उसके बाद ए ए एस सर्वांगसम होता है, ठीक है, इसके बाद ए एस ए सर्वांगसम होता है, ठीक है, उसके बाद आर एच एस सर्वांगसम होता है। ये 5 कैटेगरी का सर्वांगसम होता है। तो यहाँ पर दिया है कि ए एस ए, तो ट्रिपल ए सर्वांगसम नहीं होता है, देखिए यहाँ पर कहीं नहीं है, यानी ट्रिपल ए सर्वांगसम नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है कि त्रिभुज ए बी सी में भुजा ए बी का मध्य बिंदु डी है एवं ए सी का मध्य बिंदु ई है, तो बी सी बराबर 8 है, तो डी ई का मान ज्ञात कीजिए। अगर आप सेट नंबर 1 को आप लोग ध्यान से देखेंगे तो यही क्वेश्चन था जो रिपीट हुआ था। एक क्वेश्चन त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है, ए बी सी, इसमें ए बी का मध्य बिंदु डी है, ए बी का मध्य बिंदु डी है, ए सी का मध्य बिंदु ई है, ए सी का मध्य बिंदु ई है, बी सी बराबर 8 दिया है, तो पूछा है डी ई क्या होगा, डी ई। तो देखिए क्या कहता है, किसी त्रिभुज के दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाला जो रेखा होता है वो तीसरी भुजा के समांतर होता है और आधा होता है, समांतर और आधा। तो ये 8 है तो ये कितना हो जाएगा 4, तो डी ई का मान हो जाएगा 4, जो कि ऑप्शन नंबर 1 में है।
नेक्स्ट है कि एक चतुर्भुज के कोण तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात तेरह के अनुपात में है, तो इस चतुर्भुज के सबसे छोटा कोण क्या होगा, ठीक है। तो अनुपात में दिया है तो सबसे पहले इसे हम लोग एक्स मान लेते हैं, तो पहला कोण हो जाएगा थ्री एक्स प्लस दूसरा कोण हो जाएगा पाँच एक्स प्लस तीसरा कोण हो जाएगा नौ एक्स प्लस चौथा कोण हो जाएगा आपका तेरह एक्स, ठीक है। अब बराबर तीन सौ साठ का तीन सौ साठ, क्योंकि चतुर्भुज के चारों कोनों का योगफल तीन सौ साठ होता है। अगर सब कोनों को जोड़ेंगे तो तेरह नौ कितना हो जाएगा बाईस, बाईस पाँच सत्ताईस, सत्ताईस आठ तीन तीस, तो तीस एक्स हो जाएगा बराबर तीन सौ साठ का तीन सौ साठ, ठीक है। जीरो जीरो तो कट जाएगा और तीन से काटेंगे तो बारह बारह में कट जाएगा, बारह तिया छत्तीस, यानी एक्स का मान निकल गया बारह निकल गया। तो सबसे छोटा क्या होगा, थ्री वाला होगा, यानी थ्री एक्स, और एक्स का मान क्या निकला बारह, तो बारह तिया कितना हो जाएगा छत्तीस, तो सबसे छोटा कौन क्या हो जाएगा छत्तीस, ठीक ना। अब यहाँ ऑप्शन में देख के नहीं मार दीजिएगा अट्ठारह की सबसे छोटा कौन है, <laughs> ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज के भुजाओं के मध्य बिंदु को एक क्रम में मिलाने वाला रेखाखंड द्वारा बना चतुर्भुज एक चतुर्भुज होता है। कोई भी चतुर्भुज है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, उसके मध्य बिंदु को मिलाएंगे भुजा के, ठीक है। तो ये चतुर्भुज जो बनेगा एक हमेशा समचतुर्भुज बनेगा, यानी क्या बनेगा समचतुर्भुज बनेगा। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आकृति में ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है जिसके बी सी बराबर, जिसमें बी सी बराबर सात सेंटीमीटर तथा ए ई बराबर पाँच सेंटीमीटर, तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। बी सी का मान सात, मतलब ये आधार दिया है सात, ए ई का मान पाँच माने ऊंचाई दिया है पाँच, तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुनी ऊंचाई, ठीक है, आधार गुनी ऊंचाई। आधार का मान दलो सात, तो यहाँ रखेंगे सात, ऊंचाई का मान दलो पाँच, तो पाँच रखेंगे, सात और पाँच गुना करेंगे तो पैंतीस और सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, तो पैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर आपका कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर तीन में। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक समांतर चतुर्भुज और एक त्रिभुज एक ही आधार है तथा एक ही समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है, मतलब एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, और एक त्रिभुज है, एक ही समांतर रेखा के बीच में स्थित है और दोनों का आधार क्या है, सेम है, मतलब इस प्रकार से त्रिभुज है, ठीक है। यदि त्रिभुज का क्षेत्रफल 12 सेंटीमीटर स्क्वायर हो तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखो त्रिभुज का दिया है 12, तो इसका दोगुना होता है समांतर चतुर्भुज वाला, तो इसका कितना हो जाएगा 24। क्यों? क्योंकि एक ही आधार और एक ही समांतर रेखा के बीच में स्थित रहता है ना, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का आधा होता है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर 12 है तो समांतर का हो जाएगा 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, एक परिमेय कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृत्तखंड एक चाप तथा यहाँ पर खाली कर दिया है के बीच का भाग होता है, तो वृत्तखंड कैसे बनता है, एक चाप, क्या हो गया एक चाप, ठीक ना, एक चाप और जीवा, एक चाप और जीवा, तो जीवा किसमें है, ऑप्शन नंबर तीन। तो एक चाप तथा जीवा के बीच का भाग होता है, क्यों? क्योंकि ये वाला एक चाप हो गया साइड वाला और ये वाला हो गया जीवा हो गया, तो इसी में तो वृत्तखंड कौन का कौन बनता है, ठीक है ना। तो वृत्तखंड जीवा और एक चाप का भाग होता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि तीन असंरेख बिंदुओं से होकर कितने वृत्त खींचे जा सकते हैं। तीन अलग अलग बिंदुओं से केवल और केवल एक वृत्त खींचे जा सकते हैं, इसका केंद्र हो जाएगा, केवल एक और एक केवल खींचे जा सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आकृति में कोण ए सी बी का मान क्या होगा। देखिए ये क्वेश्चन तीनों सेट में रिपीट हुआ, ठीक है। ये परिमेय कहता है कि परिधि पर जो बना कोण होता है वो केंद्र से आधा होता है। इसका मतलब केंद्र में 50 डिग्री है तो परिधि में आधा हो जाएगा 25 डिग्री, ठीक है। अगर यहाँ पर परिधि में रहता 75 डिग्री तो इसका दोगुना यहाँ पर केंद्र में बन जाता कितना डिग्री, 150 डिग्री, ठीक है। तो याद रखिएगा, लेकिन रचना के आधार पर पता चलेगा, तो आप लोग रचना करके देख लीजिएगा, ठीक है ना। और कमेंट में हो सके तो इसका आंसर जरूर आप लोग बताइएगा, बिना रचना से ये पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी भुजाएं तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर है। उसमें त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा है, अलग अलग भुजा दिया है, तो हेरोन के सूत्र से हम निकाल सकते हैं। एस बराबर से A plus B plus C upon two, A का मान तीन प्लस बी का मान चार प्लस सी का मान पाँच बटे दो, तीन चार सात पाँच बारह बटे दो माने कितना निकल गया छः। अब हेरोन के सूत्र से निकालेंगे, root under S into S minus A into S minus B into S minus C, ठीक है। ये हेरोन का सूत्र कहता है। एस का मान निकल गया छः, तो यहाँ से आप मान बैठा लीजिएगा, छः इंटू छः माइनस तीन, ए का मान तीन था, फिर छः माइनस हो जाएगा चार, बी का मान चार था, छः माइनस पाँच, इसको सॉल्व करते हैं, छः का छः, छः में तीन गया तो बचेगा तीन, ठीक है, और यहाँ छः में चार गया तो बचेगा दो, और छः में पाँच गया तो बचा एक। छः को तोड़ेंगे तो कितना आएगा, दो गुना तीन, ठीक है, और गुना तीन का तीन और गुना दो का दो, ठीक है, और गुना एक का एक, दो को तीन मिल गया, एगो तीन बाहर, दो को दो मिल गया, एगो दो बाहर, यानी तीन और दो बाहर आ गया, तीन दूनी छः सेंटीमीटर स्क्वायर। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा जिसकी प्रत्येक भुजा छः सेंटीमीटर। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट थ्री बटे फोर गुना भुजा स्क्वायर, तो रूट थ्री का थ्री बटे फोर गुना भुजा का मान दिया है छः, तो छः का स्क्वायर करना पड़ेगा। तो चलिए रूट थ्री का रूट थ्री बटे फोर गुना छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस, और चार से काटेंगे तो नौ बार में, तो यहाँ नौ और रूट तीन, तो नौ रूट तीन आपका सही आंसर हो जाएगा एक, ठीक है। आसान से निकाल लीजिएगा, फॉर्मूला याद रखिएगा, रूट थ्री बटे फोर गुना भुजा स्क्वायर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन क्या होता है। ये सेट नंबर वन में क्वेश्चन रिपीट हुआ था, आप लोग वहाँ नहीं देखें तो जाकर देख लीजिएगा। गोले का आयतन पूछा है तो गोले का आयतन क्या होता है, फोर बटे three pi r cube. R का मान तो आर दिया है तो ऑप्शन यही हो जाएगा four by three pi r cube, four by three pi r cube option number four में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर त्रिज्या तथा एच ऊंचाई वाले बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है two pi R into R plus H. R का मान आर और एच का मान एच, इसका मतलब two pi R into R plus H कौन सा ऑप्शन में है, इसमें कहीं पर ऑप्शन में नहीं दिया है। चलिए इसको हम कॉमन कॉमन यहाँ पर नहीं लेते हैं, तो टू पाई आर को आर से गुना करेंगे तो two pi R square plus two pi R को एच से गुना करेंगे तो two pi R H, two pi R H plus two pi R square, two pi R H plus two pi R square. Option number तीन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक घन का आयतन, ठीक है, एक घन का आयतन 512 सेंटीमीटर क्यूब है, तो घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर, लेकिन ए का मान तो हमें पता नहीं है, तो ए तो निकालना पड़ेगा। तो घन का आयतन दे रखा है 512, यानी घन का आयतन कितना देखा है 512, ठीक है। यहाँ से हम क्यूब का मान निकालेंगे तो ये क्यूब रूट हो जाएगा, घन का मान छोड़ेंगे तो घन रूट 512 का 512, 512 किसका घन रूट होता है 8 का, तो ए का मान क्या निकल गया 8। अब इसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है, तो सिक्स का सिक्स, ए माने आठ, तो आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, और चौंसठ और छः को गुना करो, छः चौक चौबीस और छः चौक छत्तीस, छत्तीस और दो अड़तीस, यानी तीन सौ चौरासी निकल गया, जो कि ऑप्शन नंबर आपका दो नंबर में, ठीक है। नेक्स्ट है कि एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल एक सौ छियानवे पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। देखिए आसान सा क्वेश्चन है, पृष्ठीय क्षेत्रफल दे रखा है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर बराबर दे रखा है एक सौ छियानवे का एक सौ छियानवे पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, एक सौ छियानवे पाई। इसमें से पाई से पाई तो कैंसिल आउट हो जाएगा, चार से काटेंगे तो चार चार तिया बारह, सॉरी चार चार सोलह हो जाएगा और चार नौ छत्तीस यानी उनचास बचा। यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो उनचास का वर्गमूल हो जाएगा कितना नौ, सॉरी सात हो जाएगा, तो सात आपका सही आंसर हो जाएगा आर का मान ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, ठीक है। नेक्स्ट है कि आंकड़े दो तीन चार पाँच जीरो तीन तीन चार तीन का बहुलक क्या होगा। बहुलक क्या होता है, सबसे अधिक बार जो आंकड़ा आता है वही होता है बहुलक। तो यहाँ देखें तीन जो है एक दो तीन चार बार आया, ठीक है, चार बार तीन आया है तो इसका बहुलक क्या हो जाएगा तीन, ठीक ना। चार आंसर नहीं होगा, तीन होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा बार तीन आया है ना, तो इसका बहुलक हो जाएगा तीन, ठीक है। चार नहीं होगा, चार तो केवल दो बार आया, ठीक ना, तो सबसे अधिक बार आया है तीन, तो तीन इसका क्या हो जाएगा बहुलक। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीसवां नंबर क्वेश्चन। सैंतीसवां नंबर क्वेश्चन में है कि बारंबारता नौ का मिलान चिन्ह होगा। बारंबारता नौ का मिलान चिन्ह, देखिए नौ का मिलान चिन्ह आपको बताए थे, पाँच का कैसे करते हैं, एक दो तीन चार और ये कितना हो गया पाँच, तो फिर चार का एक दो तीन चार कितना हो गया पाँच आठ चार नौ, जो कि ऑप्शन नंबर एक में।
नेक्स्ट है अड़तीसवां नंबर, वर्ग अंतराल 10 से 20 का वर्ग चिन्ह क्या होगा? वर्ग चिन्ह का फॉर्मूला होता है उच्च सीमा और निम्न सीमा को जोड़ दो और दो से भाग दे दो। उच्च सीमा 20, निम्न सीमा 10 बटे दो, तो 20 प्लस 10 हो जाएगा 30 बटे दो, और इसको काटेंगे तो निकलेगा 15, ठीक है, तो 15 निकल गया, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट है उनचालीस नंबर, एक पासे को 1000 बार फेंकने पर प्राप्त परिणाम 3 की बारंबारता 150 है, तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यानी 3 कितना बार आया, 150 बार, तो प्रायिकता क्या होता है, अनुकूल बटे कुल, तो अनुकूल हलो 150 और कुल हलो 1000, ठीक है, 1000 है, तो यहाँ पर लिखेंगे 1000, तो एक जीरो एक जीरो कट तो पाँच तिया पंद्रह और बीस पचे सौ, तीन बटे बीस, तीन बटे बीस ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर है आपका 3 में, तो 3 नंबर सही आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है, असंभव घटना की प्रायिकता क्या होगा? तो असंभव घटना की प्रायिकता 0 होती है, और यहाँ पूछता अगर संभव, तो संभव घटना की प्रायिकता 1 होती है, तो इसे आप याद रखिएगा, ठीक है। एक निश्चित घटना की प्रायिकता, सॉरी अनिश्चित का 0 और निश्चित का 1 हो जाएगा, ठीक है। तो 40 क्वेश्चन खत्म हो गया, ये सेट नंबर 3 का था क्वेश्चन, और सेट नंबर 1 2 तीनों कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को सोशल साइंस का हम लोग करवाएंगे, ठीक ना। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सेट नंबर 3 में 40 को क्वेश्चन जितना भी बताएं आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो एक प्यारा सा लाइक कीजिएगा, ठीक है। और चैनल को अभी तक हमारे सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा, ठीक ना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक अपने घर में बड़ों का सम्मान करिए और छोटों को प्यार बांटते रहिए। धन्यवाद।